नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बहुत ही आसान और सुंदर डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप बच्चों के स्वेटर में या किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें तीन के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। ऐसे हम तीन तीन फंदे गिने तो लास्ट में दो फंदा बचना चाहिए। तो मैंने चौदह फंदे डाल लिए हैं। बॉर्डर बनाने के बाद देखिए हमने सामने की तरफ से बॉर्डर बुन लिया है। अब हम रॉन्ग साइड में हैं, तो रॉन्ग साइड में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। उल्टी तरफ से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। अब यदि हमें अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो हम इस लाइन में फंदे बढ़ा सकते हैं। डिज़ाइन बहुत ही आसान और बहुत ही सुंदर है। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो हमने रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लिए। अब ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो अब हम अपना दूसरा कलर अटैच करेंगे। दूसरे कलर के ऊन से हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे और अब दो फंदा हम छोड़ देंगे, एक और दो, और तीसरे वाले फंदे में सामने की तरफ से हम सिलाई डालेंगे। तीसरे फंदे में हम सामने की तरफ से सिलाई डालेंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। और उसके बाद हम इसको ऐसे लूप को थोड़ा लंबा खींचेंगे। उसके बाद हम पहले वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को सीधा। तीसरे फंदे को तो हमने बुन ही लिया है, तो अब हम इसे गिरा लेंगे। अब फिर हम ये पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं तीन फंदों को दोहराएंगे। देखिए दो फंदे को हम छोड़ देंगे, तीसरे वाले फंदे में पहले सामने की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और लंबा सा लूप ले लेंगे। फिर पहले वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को सीधा। तीसरे फंदे को हमने बुन लिया है, इसे हम गिरा देंगे। फिर दो फंदों को छोड़ेंगे, तीसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को सीधा, फिर दो फंदों को छोड़ेंगे, तीसरे फंदे को हम पहले बुन लेंगे, फिर पहले फंदे को बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को बुनेंगे। तीसरा फंदा हमने बुन लिया है, इसे हम गिरा देंगे। ये लास्ट फंदा एज स्टिच है, तो इसे हम सीधा बुन लेंगे।
तो इस तरह हमने पहला लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये हमारे डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। तो रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में बनाएं, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हमने दूसरे लाइन को उल्टा बुन लिया। अब हम अपने पहले कलर के ऊन से दो फंदों को छोड़ देंगे और तीसरे वाले फंदे को पहले सीधा बुनेंगे। लूप थोड़ा लंबा ले लेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को सीधा। अब इन्हीं तीन फंदों को हम दोहराएंगे। ये देखिए, दूसरे कलर से हमने ये लूप लिया था, तो अब की इसके एक फंदे बाद हमने ये लूप लिया था, तो अब की डिजाइन बनेगा एक फंदे बाद, यानी ये पहला फंदा है, ये दूसरा और ये तीसरा फंदा। तो इस तीसरे फंदे को हम पहले बुनेंगे और फिर पहले फंदे को और दूसरे फंदे को, और फिर इन्हीं तीन फंदों को हम दोहराएंगे। देखिए ये डिजाइन बना है, तो अब की डिजाइन इसके बाद वाले फंदे में बनेगा। तो दो फंदा हम छोड़ देंगे, पहले तीसरे वाले फंदे को ऊपर की तरफ से सीधा बुनेंगे, लूप थोड़ा लंबा ले लेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे फंदे को सीधा, तीसरा फंदा हम गिरा देंगे। फिर देखिए ये डिजाइन बना है, तो अब की हम इसके बाद वाले फंदे को पहले बुनेंगे। ये एक हुआ, ये दो हुआ और ये तीन। तो तीसरे फंदे को हम पहले बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को, फिर दूसरे फंदे को। अब लास्ट में दो फंदा बचा है, तो इन दोनों को हम सीधा बुनेंगे। रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। दो ही लाइन का डिजाइन है, बस हमें ये ध्यान देना है कि जिस फंदे में डिजाइन बना है अगला डिजाइन उसके अगले वाले फंदे में बनेगा।
तो हमने पहले कलर से दो लाइन बुन लिया है। अब अगला दो लाइन हम अपने दूसरे कलर के ऊन से बुनेंगे। पहला फंदा सीधा बुन लिया, फिर दूसरा फंदा सीधा बुन लिया, दो फंदा सीधा बुन लिया। अब फिर यहाँ से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने लूप लिया था, तो अब अब की हम इसके बाद वाले फंदे में लूप लेंगे। देखिए ये पहला फंदा हो जाएगा, ये लूप वाला फंदा ये दूसरा हो जाएगा और लूप हम लेंगे इस तीसरे फंदे में। लूप लिया, फिर पहला फंदा, फिर दूसरा फंदा, फिर नेक्स्ट तीसरे तीन फंदों में डिजाइन बनेगा। देखिए ये डिजाइन वाला फंदा हमारा दूसरा फंदा है और हमें लूप लेना है इसके बाद वाले फंदे में। तो ये तीसरा फंदा, इसमें हमने लूप लिया, फिर ये पहला फंदा और दूसरा फंदा, तीन, फिर एक, फिर दो, तीन, फिर एक, फिर दो, और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। दो लाइन का डिजाइन है। डिजाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं तीन फंदों को और दो लाइन को दोहराने से ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.